हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और गाइज आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल UNIQ medicine. तो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, हम जानेंगे कि जब भी आप कोई आई या ईयर ड्रॉप लेकर आते हैं तो उस समय ड्रॉप को लाने के बाद इसको कैसे ओपन करते हैं और ओपन करने के साथ साथ क्या सावधानियां हमें रखनी होती हैं, तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में जानेंगे, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो गाइज जब भी आप इस तरह का कोई भी आई या ईयर ड्रॉप लेकर आते हैं, जैसा कि आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, तो इस ड्रॉप को ओपन करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि सबसे पहले अपने हैंड वॉश कर लेना है, अच्छी तरह से अपने हाथों को धो लेना है, इनको साफ करना है और साफ करने के बाद में जो भी eye drop या ईयर ड्रॉप आप लेकर आते हैं इसको आप पैकिंग से निकाल लें इसको, और इसके बाद आपको कुछ इस तरह से ड्रॉप मिलता है। तो अब नेक्स्ट जो पॉइंट आता है, सबसे इम्पोर्टेंट बात कि बहुत सारे लोग आई या ड्रॉप लाते हैं, इसको निकाल लेते हैं, बॉक्स से बाहर कर लेते हैं और उसके बाद बहुत सारे लोग जो है काफ़ी गलतियां करते हैं। तो क्या गलतियां करते हैं इनके बारे में जानेंगे और क्या सावधानियां होती हैं इनको सीखेंगे। तो होता क्या है कि जनरली कोई इस तरह का ड्रॉप लाता है तो वो इसको ओपन करता है और ओपन करने के बाद इसमें कोई नुकीली चीज़ डालकर, यानी कोई नुकीला ऑब्जेक्ट डालकर इसको जो है सील को ब्रेक करता है। तो ये जो है गलत है। अब इसको सही तरीका क्या है इसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले जब आप कोई भी ड्रॉप लेकर आते हैं तो उस समय ड्रॉप आपको इस तरह से मिलता है और इसकी नेक में आपको एक रिंग मिलता है। तो बेसिकली ये रिंग क्या है, क्या इसका यूज है, इसके बारे में हम समझेंगे। तो जनरली क्या होता है, हम इसको लाते हैं तो मेरे पास एक नया ड्रॉप है, eye drop है और इसको मैं अब ओपन करने वाला हूं। तो फर्स्ट टाइम क्या करना है कि इसको इस तरह से आपको कैप को एंटी क्लॉक वाइज घुमाना है इस तरह से। और जब आप घुमाते हैं तो अभी आपने देखा, आपको एक आवाज भी आई होगी कि इसकी जो रिंग है ये ब्रेक हो जाती है, मतलब यहाँ पर जो नेक में रिंग है ये ब्रेक हो जाती है और यहाँ आपको ड्रॉप इस तरह से मिलता है। अब जनरली लोग क्या करते हैं कि इसके अंदर सुई या कोई आलपिन या कोई नुकीली चीज डालकर इसको खोलने की कोशिश करते हैं, जिससे क्या होता है कि जो आप ऑब्जेक्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई नुकीली चीज इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उससे क्या है, ये जो मेडिसिन है वो कंटामिनेट हो जाती है, सॉल्यूशन खराब हो जाता है और फिर आपको इसके फायदे नहीं मिलते हैं और उल्टा नुकसान हो जाता है। तो ऐसा आपको नहीं करना है। इसको खोलने का सही तरीका ये है, जैसा कि अभी हमने देखा, पहले इस कैप को हमने हटा लिया, इसकी नेक में जो रिंग है ये ब्रेक हो जाती है और फिर इस रिंग को आप ऐसे निकाल कर फेंक दें। और इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है कि ये जो आप कैप देख रहे हैं इसके अंदर आपको एक कांटा सा दिख रहा होगा, एक स्पाइक इसके अंदर में है, एक नुकीला कांटा जैसा आपको दिख रहा होगा।
तो इस कांटे का इस्तेमाल होता है कि इस स्पाइक की मदद से इसको ब्रेक किया जाता है। तो ब्रेक करने का तरीका ये है, हमने इस रिंग को हटा दिया यहाँ से। इस तरह से जब हम रिंग को हटा देते हैं तो यहाँ पर ये स्पेस, ये गैप रह जाता है। और इसके बाद में इसको कैप को जो है आपको टाइटली क्लोज करना है। देखिए इस तरह से क्लोज करना है, इस तरह से। तो लगभग ये जो रिंग के स्थान पर, रिंग की जगह में ये कैप आ जाती है, उस समय ये अपने आप से होल हो जाता है। इसके अंदर जो स्पाइक है वो खुद से इसके अंदर होल कर देता है और इसके बाद वापस आप इसको इस तरह से हटा दें। हटाने के बाद देखिए अभी यहाँ पर इसकी जो सील थी वो ब्रेक नहीं थी, बट हमने इसको ब्रेक किया, कितनी आसानी से ब्रेक हो गई और मेडिसिन भी यहाँ से डिस्पेंस होने लगी है। तो देखिए मेडिसिन भी यहाँ से निकलने लगी। तो इस तरह से गाइस जब भी आप कोई आई या ईयर ड्रॉप लेकर आते हैं तो उस समय आपको इस तरह से सील को ब्रेक करना है, इसके अंदर होल करना है। ध्यान रहें किसी भी नुकीली चीज या किसी डस्ट वाली या रस्ट वाली कोई नुकीले ऑब्जेक्ट से इसको ओपन ना करें, वरना आपकी जो मेडिसिन है वो खराब हो जाएगी। इस बात का विशेषकर आपको ध्यान रखना है। तो गाइस अब मरीज को जब हम डालते हैं, इस दवाई को लगाते हैं, तो मरीज को लिटाकर उनकी आंखों में या कान की दवा है तो कान में डाल सकते हैं। और इसके बाद जनरली इसका जो कैप है वो इस तरह से लगा के फिर इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, नॉर्मल टाइट करना है और लगा के अच्छी जगह में, साफ सुथरी जगह में इसको स्टोर करके रख देना है। इस तरह से कैप के अंदर डालना है और इसको वापस से रख देना है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आई ईयर ड्रॉप जो होते हैं ये ओपन करने के बाद एक महीना के अंदर यानी थर्टी थर्टी फाइव डेज के अंदर आपको इस्तेमाल कर लेना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा रखी हुई मेडिसिन है तो फिर इस्तेमाल ना करें, इस बात का विशेषकर आपको ध्यान देना है। तो आप इसके पैक पर डेट लिख सकते हैं और कुछ कंपनी जैसे कि सिप्ला जो है यहाँ पर एक सेक्शन भी देती है, ब्लैंक ब्लैंक स्पेस होता है जिसमें आप अपनी ओपन करने की डेट और ये सारी चीज़ें नोट करके रख सकते हैं। तो I hope video से दी गई जानकारी आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा और इन्हीं विशेष के साथ आप सेफ रहें। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। जय हिंद।